ये तो हमें मिन हैसुल सोसाइटी सोचना पड़ेगा कि हम किधर जा रहे हैं। हमारे मीडिया में लोग बैठे हुए हैं जो दिन रात extremism को एडवोकेट करते हैं, हमारे एकेडमिया में लोग हैं जो दिन रात extremism को जो है वो
जय हिंद दोस्तों, modi days में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज pak media बात कर रहा है कैसे पाकिस्तानी सरकार ने टीएलपी के आगे घुटने टेक दिए हैं और पूरा सरेंडर कर दिया है, और अब उन्होंने टीएलपी के लीडर साद रिजवी को भी रिहा कर दिया है। तो pakistani media कह रहा है कि इमरान खान सरकार इतनी कमज़ोर क्यों है कि वो टीएलपी जैसे ग्रुप के आगे भी टिक नहीं पाई। तो यहाँ पे pakistan के इंफॉर्मेशन मिनिस्टर fawad chaudhry कह रहे कि pakistan में कट्टरता बहुत ही ज़्यादा बढ़ चुकी है और पाकिस्तानी स्कूल और कॉलेजों में भी ये पहुँच गई है, तो इसीलिए इमरान खान इसके सामने टिक नहीं सकता और पाकिस्तानी सोसाइटी भी बहुत ही कट्टर हो चुकी है। तो जब तक हम जड़ से इसे नहीं मिटाएंगे तब तक इमरान खान इनके सामने सरेंडर करता ही रहेगा। तो यहाँ पे पाकिस्तानी मंत्री सच कह रहे हैं। दोस्तों, ये वीडियो बहुत ही मज़ेदार है, तो इसे आप पूरा ज़रूर देखिएगा। तो चलिए और इंतज़ार ना करके वीडियो देखते हैं।
इंफॉर्मेशन मिनिस्टर आप हैं, आपको नहीं पता मुआहिदा क्या हुआ। इंटीरियर मिनिस्टर शेख रशीद साहब हैं, उनको नहीं पता मुआहिदा क्या हुआ। ये सामने मुआहिदा नहीं लाया गया। क्या आप समझते हैं कि इसमें बहुत बढ़िया हुकूमत का भी फेलियर है और क्या आपने इस बात का इजहार प्राइम मिनिस्टर साहब से किया है?
तो बड़ा अच्छा ही होगा। हुकूमत का फेलियर इसको मैं जैसा मैंने ये कहा, इसका देखे ये कहना बड़ा आसान है बाहर बैठ के ये हुकूमत ने ये नहीं किया, फलाने ने ये नहीं किया, फलाने वो नहीं किया। देखिए ये तो एक पूरा, मैंने जिस तरह से पहले आपको कहा कि ये तो एक पूरा बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर है जो रियासत का, ये तो हमें मिन हैसुल सोसाइटी सोचना पड़ेगा कि हम किधर जा रहे हैं।
हम्म।
हमारे मीडिया में लोग बैठे हुए हैं जो दिन रात extremism को एडवोकेट करते हैं, हमारे एकेडमिया में लोग हैं जो दिन रात extremism को जो है वो चढ़ाते हैं। तो अब ये तो एक मिन हैसुल सोसाइटी हमें मुआशरा हमें
But if you allow me to interject, Chaudhry साहब, आपका एक बड़ा कैटेगोरिकल स्टांस था, आपने इसके खिलाफ बड़ा एक कैटेगोरिकल स्टांस लिया। आपने कहा कि रियासत जो है वो पीछे नहीं हटेगी और कोई रियासत को चैलेंज नहीं कर सकता, रियासत की रिट को चैलेंज नहीं कर सकता, कैटेगोरिकल स्टांस था। देन अगेन पुलिस वालों की आपने बात की, आपने कहा जिन्होंने हमारे पुलिस वालों को शहीद किया है ये हो नहीं सकता कि उनको जो है they shouldn't be taken to task. But then इस पूरे प्रोसेस से आपको जिस तरह निकाल दिया गया, क्या आप नहीं समझते रियासत की पसपाई है इसमें?
देखिए, मैंने तो पूरा ज़ाहिर है कि एक डिसेंटिंग नोट लिखा और तमाम मामलात के ऊपर अपनी राय दी है।
कि आपकी ये स्टेटमेंट आ रही है, ऑब्वियसली आपने कहा, आपने डिसेंटिंग नोट भी लिखा है, थ्रू एंड थ्रू हम देखते रहे हैं कि आप किस तरह इसको डील कर रहे हैं। Then there is Ejaz Chaudhry साहब। एजाज चौधरी साहब कह रहे हैं कि जी वो मैं पहली फुर्सत में जाऊंगा और आपके पंजाब के प्रेसिडेंट हैं, पहली फुर्सत में जाऊंगा और वहाँ जाकर उनसे मैं जो है उनको मुबारकबाद दूंगा।
ये पार्टीज का प्रॉब्लम नहीं है, ये हमारी सोसाइटी का प्रॉब्लम है। आप हालत देख लें कि हमारी जो असम्बली है वो अंडर एज मैरिजेस का लॉ पास नहीं कर सकी, जो सऊदी अरेबिया और ईरान जैसे ममालिक ने अंडर एज मैरिजेस की उनको एक क्रिमिनल केस डिक्लेयर कर दिया, क्रिमिनल डिक्लेयर कर दिया एक्ट।
हम्म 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 हम्म
लेकिन हमारी असेंबली में, और ये सिर्फ पीटीआई के लोग नहीं थे, पीएमएलएन और इवन दो लोग तो पीपल्स पार्टी के भी खड़े हो गए जिन्होंने कहा कि जी हम इसको नहीं सपोर्ट करते।
हम्म फेयर इनफ। हम्म
तो आप अंदाज़ा लगा लें कि extremism कितना ज़्यादा सरायत कर चुका है हमारे सोसाइटी में और पॉलिटिकल पार्टीज।
अच्छा, लेकिन चौधरी साहब, ये ये जब बात की जाती है, ये कहा जाता है, ये भी खबरें आ रही हैं कि पीटीआई टीएलपी के साथ कोई इलेक्टोरल अलायंस भी कर सकती है। आप क्या आप, आप इसको किस तरह देखते हैं? क्या आप समझते हैं इलेक्टोरल अलायंस होगा? पॉलिटिकल एक्सपीडियंसीज हर पार्टी में जो है वो आड़े आती हैं। And then more to the point, क्या आप ऐसी पार्टी के साथ एसोसिएट रहना चाहेंगे अगर वो इलेक्टोरल अलायंस होता है टीएलपी के साथ?
नहीं, कोई ऐसी बात ना कहीं आई है ना ही कोई तजवीज़।
नहीं, ये गर्दिश करती रही है ख़बरों में बात जो है, जब ये एजाज चौधरी साहब का बयान आया तो उसके साथ ये बात भी गर्दिश करती रही है मीडिया में।
जांच हो सब पीटीआई नहीं है, पीटीआई की कोर कमेटी है, प्राइम मिनिस्टर है। जब वो उधर कोई पास डिस्कस नहीं हुई तो हमें किसी मीडिया में तो रोज शुरली कोई ना कोई छोड़ छोड़ देता, उस तरह थोड़ी हो जाता।
अच्छा, लास्टली मुझे बताइए कि जब ये बात की जाती है कि जी मेन स्ट्रीमिंग इनको करना है, क्या मेन स्ट्रीमिंग का क्या, क्योंकि ऑब्वियसली हम लोग मीडिया में बैठे हैं, हमने भी एक नैरेटिव बनाना है, आप इंफॉर्मेशन मिनिस्टर हैं, what do you mean by mainstreaming और what does the government mean by mainstreaming? Already election लड़ रहे हैं, ऑलरेडी उनके पास सीटें भी हैं, मेन स्ट्रीमिंग का क्या मतलब है?
मेन स्ट्रीमिंग का मतलब मुझे नहीं फ्रेंकली पता, लेकिन मेन स्ट्रीमिंग से अगर मुराद ये है कि आपने उनको इलेक्शन में, देखिए इतनी नफरत पे मबनी जो आइडियोलॉजीज होती हैं वो मेन स्ट्रीम नहीं हुआ करती, और फिरका वारियत के ऊपर मबनी आइडियोलॉजीज कैसे मेन स्ट्रीम हो सकती हैं? जो जो आइडियोलॉजी, जो नज़रिया इस बात पे कायम हो कि सिर्फ ये नज़रिया सही है और बाकी सारे जो हैं वो उनको कत्ल कर देना चाहिए या उनको ख़त्म कर देना चाहिए, वो आइडियोलॉजी तो मेन स्ट्रीम कभी हो ही नहीं सकती।
हम्म
तो माजी में भी आपने देखा है कि जो भी
तो ये लोग मेन स्ट्रीम नहीं हो सकते,
कभी हो नहीं सकते, ख्वाहिश से तो नहीं होना, वो कभी भी नहीं हो सकता।
कभी हो नहीं सकते। ठीक ठीक, fawad chaudhry साहब बहुत बहुत शुक्रिया।
चलिए दोस्तों, इस वीडियो में बात करते हैं। तो pakistani media ने सही कहा कि इमरान सरकार ने टीएलपी के साथ जो समझौता किया है उसका डॉक्यूमेंट इमरान सरकार सामने नहीं ला रही, और यही हरकत इमरान खान ने तीसरी बार किया है। पहले दो बार भी उन्होंने टीएलपी के साथ यही समझौता किया था और फिर छः महीने या एक साल बाद टीएलपी फिर से निकला ये कह के कि इमरान सरकार ने समझौता तोड़ा है। और जैसे इमरान ने किसी को समझौता पहले भी नहीं दिखाया था तो किसी को भी नहीं पता था कि इमरान खान ने समझौता तोड़ा है या नहीं, या टीएलपी ऐसे ही निकला ही है। तो मुझे लगता है कि फ्यूचर में भी वही होगा। इस बार भी इमरान सरकार टीएलपी के साथ उन्होंने जो समझौता किया है वो समझौता इमरान सरकार किसी को नहीं दिखा रही। तो ये भी हो सकता है कि फ्यूचर में टीएलपी फिर से निकल आए ये कह के कि इमरान सरकार ने हमसे समझौता तोड़ा है और फिर वही हरकत हो जो इस बार हुई है। तो इमरान सरकार लगता है टीएलपी के साथ फिर से यही हरकत करने पर तुली हुई है, वरना समझौता दिखाने में इमरान सरकार को क्या प्रॉब्लम थी, क्योंकि सबको पता है इमरान सरकार ने सरेंडर किया है। ऐसा तो नहीं है कि उन्होंने कहा है कि इमरान सरकार ने टीएलपी से अपने शर्तें मनवाए है, ऐसा कोई नहीं कह रहा। सब कह रहे हैं कि इमरान खान ने टीएलपी के सरेंडर कर दिया है। तो मुझे पता नहीं इमरान खान समझौता क्यों नहीं दिखा रहे। ये हो सकता है कि उसमें इमरान खान ने कुछ ऐसी चीज़ें मानी हो जिससे इमरान सरकार शर्मिंदा हो, तो क्या है वो मुझे नहीं पता, पर इमरान खान को ये समझौता दिखाना चाहिए, क्योंकि अगर वो नहीं दिखाएंगे तो टीएलपी फ्यूचर में बोलेगी कि इमरान खान ने समझौता तोड़ा है और कोई भी नहीं जान पाएगा कि सच क्या है। और जहाँ तक पाकिस्तानी मंत्री ने कहा कि pakistan कट्टरता बढ़ चुकी है, तो ये कोई नई चीज़ नहीं है, ये पाकिस्तानी आर्मी के अंदर भी बढ़ चुकी है और इसलिए मुशर्रफ पर हमला हुआ था और ये बहुत साल पहले की कहानी है। तो ये कोई नई चीज़ नहीं है कि pakistan में कट्टरता हर जगह घुस गई है, school, college, Pakistani army, Pakistani politician, तो कट्टरता pakistan में हर जगह घुस गई है। और इसलिए भी इमरान सरकार को मुसीबत हुई टीएलपी के आगे, क्योंकि टीएलपी के जो सपोर्टर्स है वही इमरान खान के वोटर्स है और टीएलपी के पीछे कौन थी ये मुझे आपको याद दिलाने की ज़रूरत नहीं है, वो पाकिस्तानी आर्मी थी। और इसीलिए पाकिस्तानी आर्मी चाहती थी कि टीएलपी पॉलिटिक्स में आए, क्योंकि अगर टीएलपी पॉलिटिक्स में आई तो टीएलपी के ज़रिए पाकिस्तानी आर्मी अपनी पॉलिटिकल पार्टी चलाएगी। तो इसलिए भी टीएलपी के साथ समझौता पाकिस्तानी आर्मी ने किया। तो हो सकता है पाकिस्तानी आर्मी नहीं चाहती कि इमरान खान ये समझौता सबके सामने लाए, ये भी एक वजह हो सकती है कि इमरान खान समझौता नहीं दिखा रहा। और आखिर में मैं ये कहूँगा कि इमरान खान ने जो टीएलपी का सरेंडर किया है उससे ही पता चल गया कि इमरान खान की असली औकात क्या है pakistan में। तो चलिए देखते हैं कि फ्यूचर में क्या होता है। दोस्तों ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you very much.